जी नमस्ते, मैं हूं गौरंग पंडा, Panda Astrology में आप लोगों का स्वागत करता हूं। फिर से आज एक नए वीडियो के साथ आपसे <clears throat> कुछ नॉलेज को शेयर करना चाहता हूं। हमेशा की तरह संक्रांति से संक्रांति तक का ये वीडियो, सूर्य का जब संक्रमण होता है तभी से अगले महीने का सूर्य का संक्रमण तक का ये वीडियो, और इसी में हम चर्चाएं करेंगे, एनालिसिस करेंगे। जन्मपत्री के हिसाब से, इसको लग्न के हिसाब से देखें, इसको राशि के हिसाब से मत देखिए, ये राशि के हिसाब से नहीं है। और यहाँ पर एक लिखा होगा अगर, तो ये आपका लग्न है, असेंडेंट है, MESH लग्न है, और ये MESH लग्न का एनालिसिस है। इसमें नक्षत्र divisions, aspectation of planets, transit of planets, तारा चक्र और चंद्रमा का जो ट्रांजिट इसी डेट से इसी डेट तक, मतलब 17 अक्टूबर 2022 को संक्रांति का संक्रमण होता है। एंड एग्जैक्टली सात बजकर बाईस मिनट पी एम को मैंने दिल्ली का टाइम लिया है, मंडे का दिन है, एग्जैक्टली उसी टाइमिंग में संक्रांति संक्रमण होता है। सूर्य का कन्या साइन से तुला साइन को संक्रमण होता है। बहुत कुछ है इस वीडियो में, वीडियो लंबा तो होगा ही होगा, शॉर्टकट वीडियो हो नहीं पाएगा मेरे से, या जल्दी क्विकनेस भी ऐसे नहीं है, धीरज रखें, मंथली का ही प्रेडिक्शन है, स्पीड अप इसमें कुछ नहीं होता है। थर्टी डेज इंटू ट्वेंटी फोर कितना आवर होता है आप ही को तो पता है। तो ये कम से कम thirty five to forty five minute का वीडियो मैं तीन मिनट में डाल नहीं सकता, सॉरी फॉर that. And इसमें ये जो टेक्निकली चीज़ है, मैं बहुत कोशिश करूँगा इसी चीज़ को आपके लग्न के हिसाब से एनालिसिस करने के लिए। एंड मैंने दो बार नवांश लिए हैं। नवांश मतलब एक ही डेट, ये सत्रह अक्टूबर को लिया एंड सोलह नवंबर को भी लिया, इसलिए कि मेन बेसिक प्लानेट जो होता है वो कौन सा नवांश में बिलोंग्स करता है। तब मैंने देखा कि सत्रह अक्टूबर एंड सोलह नवंबर, ये सत्रह अक्टूबर का है, ये सोलह नवंबर का है, इसमें एक ही प्लानेट होता है जो शनिदेव होता है, ये सूर्य की नवांश में बिलोंग्स करते हैं। इसलिए मैंने दो दो नवांश लास्ट एंड फर्स्ट का डेटेड्स लिए। सूर्य का राशि सिंह राशि में शनि का नवांश पड़ता है।
तो ये है आपका लग्न, MESH LAGNA. लग्न को अगर देखें, लग्नाधिपति आपका मंगल देव है, एक फायर एलिमेंट का प्लानेट है, एग्रेसिवनेस का प्लानेट है, सेनापतित्व की एक्टिविटीज है, हमेशा आगे, सदा आगे, सबसे आगे, यही एक्टिविटीज है MESH LAGNA में। क्योंकि मंगल देव है आपका कारकत्व लग्नाधिपति, एंड ये मंगल देव आपका अकॉर्डिंगली ट्रांजिट अगर देखे तो आपकी लग्न से थर्ड हाउस में है, मिथुन राशि में बैठे हैं एंड मंगल मृगशिरा नक्षत्र में बैठे हैं। ये मृगशिरा नक्षत्र खुद मंगल का ही है। देखें इंटरेस्टिंग है, मृगशिरा नक्षत्र में मंगलदेव आपका थर्ड हाउस में बैठे हैं एंड खुद का नक्षत्र में है। एंड ये मंगलदेव केतु से एस्पेक्टेशन करता है, नौमा दृष्टि। केतु आपका सातवां घर में है अब आपका डेट में। विशाखा नक्षत्र में बृहस्पति का नक्षत्र बिलोंग्स करता है, विशाखा नक्षत्र। तो मंगल कहीं ना कहीं इंटरनली बृहस्पति से बिलोंग्स करता है, केतु से बिलोंग्स करता है और ये जो राशि खुद का नक्षत्र डिवीजन से भी बिलोंग्स करता है। एंड ये आगे वक्री होने वाला है मिथुन राशि में 16 अक्टूबर को। मैंने 17 अक्टूबर को टाइम लिया है, एग्जैक्टली उससे पहले का दिन जो 16 अक्टूबर होता है उसी दिन वो रेट्रो हो जाता है, सॉरी उसी दिन वो मिथुन राशि को एंट्री करेंगे। और मिथुन राशि को एंट्री करने के बाद वो रेट्रो हो जाएंगे 30 अक्टूबर को, 30 अक्टूबर को वो वक्री हो जाएंगे। एंड वृषभ राशि को ये वक्री होते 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 जो भी वक्री होता है, जो प्लैनेट वो एंटी रिवर्स होता है ना, तो मिथुन से वो वृषभ को चले जाएंगे 13 नवंबर 2022, जो कि 16 नवंबर तक का डेटेट्स मैंने दिया है। तो ये जो ट्रांजिट होता है, पहले लग्न को एनालिसिस करते हैं। लग्न बोला एक्सपेक्टेशन आपका केतु से है, लग्न का, लग्नाधिपति का। केतु यहीं पर आपका सेवेंथ हाउस में है, सूर्य के साथ है, सूर्य यहाँ पर नीच है जो कि आपका फिफ्थ हाउस का ओनर। एंड सूर्यदेव मंगल का नक्षत्र में है, जो मंगल आपका लग्नाधिपति है, यहीं पर भी एक नक्षत्र डिविजन्स इंटरनली बिलोंग्स करता है। तो आपका सिग्निफिकेटर प्लैनेट्स आ गए केतु। नक्षत्र को अगर देखें तो मंगल, लग्नाधिपति मंगल, सूर्यदेव भी नक्षत्र रिलेशंस होता है। तीनों प्लैनेट्स आपके लिए इंटरनली सिग्निफाई करता है। मगर पांचवा घर का ओनर होने के नाते ये यहाँ पर केतु के साथ ग्रहण दोष बनता है एंड राहु का सातवां एक्सपेक्टेशन है। कहीं अगर पार्टनरशिप का बिजनेस है तो ध्यान रखे, ख्याल रखे, इसमें बहुत कुछ डिस्टर्बेंस होने का बहुत पॉसिबिलिटीज है। और यही सेवेंथ हाउस जो कि दाम्पत्य जीवन का कारक होता है, जो कि कपल लाइफ का कारक होता है, हो सके जितना आप कोशिश करें माहौल को ठीक रखने के लिए। अगर पहले से क्या कुछ बिगड़ गया या बिगड़ चुका है तभी इसको पटरी पे लाने को कोशिश करें। क्यों कि ये लग्न में केतु है, कंफ्यूजन सा प्लानेट है आपका, सॉरी लग्न में राहु है, कंफ्यूजन का प्लानेट है आपका, एंड शुक्र का नक्षत्र में वो बिलोंग्स करता है राहुदेव, जो कि आपका second house and seventh house का ओनर है शुक्र। ये दोनों की दोनों घर आपके लिए मारक होता है। जेन्युइन जनरली देखा जाए तो सेकंड हाउस मारक श्रेणी में आता है एंड सातवां घर सेवेंथ हाउस भी मारक श्रेणी में आता है। तो इसी दोनों हाउस का ओनरशिप होता है शुक्रदेव, जो शुक्र की <clears throat> आपका सिक्स हाउस में बैठा है। तो कहीं ना कहीं स्पाउस से क्वारेल, तुत्तु में में झगड़ा, झंझटाहट से बच्चे बच के रहिए। पार्टनरशिप बिजनेस है तो कम से कम माहौल को ठीक रखे एंड बातें कम किया कीजिए, नहीं तो प्रॉब्लमेटिक हो सकता। एंड शुक्र होता है फीमेल कारकत्व में आता है, एंड कभी ना कभी कहीं ना कहीं अगर हो सके बच के रहना, फीमेल से कभी नहीं पंगा ना लेना, कोई भी फीमेल हो, कंपनी में आपका सेक्रेटरी हो, अंडर का कोई स्टाफ भी हो, घर का माहौल हो, बाहर का सोसाइटी हो। मंगल है आपका लग्नाधिपति, दस बंदे मेल पर्सन से आप पंगा लेके आप मैनेज कर सकते हैं। वो खूबियाँ है आपके पास, इतना एग्रेसिवनेस है आप में, ज़रूरत पड़ने पर वो निकल जाएगा। ज़रूरत पड़ने पर आप निकाल के दिखा देंगे। दस अगर मेल पर्सन होंगे तो आपसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप, आप डोंट केयर पर्सन है। मगर आपके लिए एक ही कमजोरी है, कोई फीमेल से पंगा मत लीजिए। बार बार मैं इसको दोहरा रहा हूँ। शुक्र आपका सिक्स हाउस में है और यहाँ नीच है बुध के साथ। ये बुध आपके लिए अच्छा नहीं है, शुक्र भी आपके लिए अच्छा नहीं है। ये सिक्स हाउस में दोनों बैठे हैं। शुक्र मंगल के नक्षत्र में है आपका लग्न, लग्नाधिपति की नक्षत्र डिवीजन में शुक्रदेव बिलोंग्स करते हैं। कहीं ना कहीं बिल्कुल और भी दो बार, तीसरा बार, चौथा बार मैं बता रहा हूँ, घर का माहौल को, कपल लाइफ का सिचुएशन सिस्टम अगर कुछ बिगड़ गया तो माहौल को ठीक करने को कोशिश करिए, नहीं तो कम से कम चुप्पी रखे, हो सके जितना चीज़ों को सुलझाए।
बिजनेस में अगर फीमेल पार्टनर है तो कितना <clears throat> कम हो सके उतना बोलिए। एंड बाहर का मतलब अपना सोसाइटी, अपना जो बिरेदारी क्या होता है, माहौल जो होता है, अपना सर्कल जो होता है, फीमेल से पंगा मत लीजिए। ये नट ये महीने के लिए सजेशन नहीं है, ज़िंदगी भर के लिए आपके लिए सजेशन है। आप हारेंगे, तत्काल तो नहीं हारेंगे, मगर इस तरह का आप हारेंगे ना, पीछे अगर मुड़ के आप चाहेंगे तो कुछ बचेगा नहीं। अगर फीमेल कोई आपका एनिमिटी बन जाएगा। दस मेल पर्सन बन जाने से दुश्मन आप, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ता है। एक ही फीमेल बहुत हावी हो जाता है आपके लिए। तो हैंडल विथ केयर, ये एस्ट्रोलॉजिकल स्पेशल एडवाइस है, आप चाहे माने या ना माने, आपका मर्जी के ऊपर डिपेंड करता है। शत्रुता, एनमिटी कोई छोटी चीज़ नहीं है, वो इतना नुकसानदेही कि किस वक्त कितना नुकसानदेही हो सकता, जिन्होंने फेस किया, जिन्होंने झेला चीज़ों को, उन्हें ही पता है। एनमिटी सिक्स हाउस का ओनर, फीमेल का कारकत्व प्लानेट शुक्र, यहाँ नीचे भंग राजयोग तो होता है, बनता है, फिर भी आपके लिए कोई मायने नहीं रखता है यहाँ, क्योंकि सेकंड एंड सेवेंथ हाउस का ओनर है। आपका टेंथ हाउस में शनि है रेट्रोगेशन। खुशी की बात है, ये शनि आपका बकरी में था, जब प्रोफेशन में इतना तकलीफ आपको दिया, कम से कम उसमें से थोड़ा राहत आपको मिलेगा। शनि जब स्ट्रेट हो जाएंगे वही मकर राशि में तेईस अक्टूबर को, तेईस अक्टूबर को <clears throat> शनि मकर राशि में स्ट्रेट हो जाएंगे। फिर भी वो धनिष्ठा नक्षत्र में उस टाइम भी बिलोंग्स करेंगे मंगल का, जो कि आपका लग्न अधिपति है। एंड ये घर में मंगल का राज होता है, यहाँ मंगल उच्च का होता है। सो जॉब एंड प्रोफेशन में आप एक बाउंड्री के अंदर रह गए थे, एक ऑर्बिट के अंदर आप रह गए थे, जहाँ से कि क्रॉस करना आपके लिए मुमकिन ही नहीं था। शनि होता है बाउंड्रीज, लिमिटेशंस, चाहे आप उभर के नहीं जा सकते थे। आपका मन का क्या कुछ सोच जॉब एंड प्रोफेशन में इनपुट करने को फिर भी कर नहीं पाते थे। कितना सारे सोच, कितना सारे पॉजिटिविटी आप में है, फिर भी उस चीज़ को आप इम्प्लीमेंट करने में सक्षमता नहीं मिलता था, क्योंकि आप एक ऑर्बिट के अंदर है, जैसे कि कुछ पाबंदी है, उससे बाहर जाने का। थोड़ी बहुत उसी में से आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। शनि जब आपका टेंथ हाउस में स्ट्रेट हो जाएंगे तेईस अक्टूबर, बहुत राहत का टाइम आएगा। एफर्ट राइट ढंग से रखे, जितना एफर्ट करेंगे। देखे बार बार मैं यही बोल रहा हूँ MESH LAGNA के लिए दस घंटे का वर्कलोड आपको दिया गया एंड आपको पता है कि आप इसको सात घंटा में निपटा सकते, कर सकते, फुलफिल कर सकते, अचीव कर सकते, और बचता है आपके हाथ में तीन घंटा। इसका मतलब ये नहीं बाकी के जो तीन घंटा इसको आप यूटिलाइज्ड करें। ये ज्योतिष में अगर आपका रुचि है ना, इसको मान के चलिए, आप देखें आपका क्या क्या कुछ बदलाव होता है। वो तीन घंटे में ढंग से फिर से आप एफर्ट लगाइए। कौन देखता है कि इसको आंसरेबल आपको होना पड़ेगा, आपको रिवॉर्ड मिलेगा, ये सब सोच को बिल्कुल छोड़ दीजिए, मन से उतार दीजिए। बस आपका काम ही है, तीन घंटा मेरे हाथ में बच्चा, तीन घंटा को मैं ढंग से यूटिलाइज करूँ एंड एफर्ट लगाऊँ, फिर भी उसी में जितना लगाना चाहिए। एफर्ट लगाने में आप बहुत महारत है आप में, लेजीनेस नहीं है आपका, बिल्कुल नहीं है। MESH LAGNA लेजीनेस आप पसंद नहीं है आपका। कितना भी बड़ा काम आप रिस्क ही ले लेते हैं, कभी कभार या प्लानिटरी वजह से आप वो चीज़ों को अचीव नहीं कर पाते हैं। जैसे कि आपका टेंथ हाउस का लॉर्ड शनिदेव आपका लग्नाधिपति मंगल देव का नक्षत्र डिवीजन में होते हुए भी बकरी में थे, वो सभी लग्न को बहुत कुछ लेसन सिखाया शनिदेव ने। सभी लग्न को शनिदेव ने बहुत कुछ लेसन सिखाया। मैं एक एक लग्न को एनालिसिस करूंगा एंड आप ही को भी यही लेसन मिला है कि आप बंधे हुए हो गए थे एक ऑर्बिट में, जहाँ चाहे भी बाहर उभर के आप आ नहीं सकते थे। कुछ चेंजेस आपका होने वाला, जबकि शनि आपका टेंथ हाउस में स्ट्रेट हो जाएंगे तेईस अक्टूबर। बाद में मैं जाऊंगा एक डेली प्रोसेस का चंद्रमा का। एंड सर तारा चक्र का अगर देखें, तारा चक्र में आपका शनिदेव संपत तारा में पड़ता है। कहीं अगर आपका शनि का नक्षत्र डिवीजन में जन्म हुआ है, जैसे कि पुष्या, अनुराधा, उत्तरा भाद्रपदा, अगर ये तीनों नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है, जन्म नक्षत्र अगर आपका है, तो शनि आपको बहुत फायदेमंद दिलाएंगे आगे का टाइमिंग के लिए। ये अक्टूबर चौबीस के बाद पर, तेईस के बाद पर, क्योंकि एफर्ट लगा, लगाने में आप महारत है, आप चीटिंगबाजी को पसंद भी नहीं करते हैं। अगर इसी नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है तो रियल रिवॉर्ड आपका आगे है।
रियल रिवार्ड आपके लिए आगे रखा गया है। सच्ची में अगर सच सही ढंग से ये मंत्र अगर आपने मीनिंग निकाल लिया आपके लिए कि मैं आए क्यों हूँ, कर क्या रहा हूँ, करना क्या चाहिए, ये तीनों चीज़ का अगर ढंग से आपको आंसर मिल ही गया जीवन में, तो ये शनि आपके लिए फ्रूटफुल रिजल्ट आगे रखे हैं। धीरज रखे, पेशेंस रखे, शनि का काम ही है धीरज एंड पेशेंस एंड स्लो। भाग्य भाव का अधिपति अभी आपका बारहवां घर में है बृहस्पति, एंड वो भी फिर बकरी की पोजीशन में है, एंड वो मीन साइन में स्ट्रेट पे आ जाएंगे छब्बीस नवंबर को। वो जो डेटेट्स मैंने दिया है सोलह, उसके बाद में मतलब अगले महीने का वीडियो में मैं डाल दूंगा बृहस्पति का स्ट्रेट होने का जो रिजल्ट्स होता है। भाग्य भाव का है, बारहवां घर में है, बकरी में है। जो प्लैनेट्स बकरी में है कहीं ना कहीं वो प्रीवियस हाउस को उसका फोकस भी बहुत पड़ता है, बिकॉज वो मूविंग टुवर्ड्स द बैकवर्ड्स, इसी लिहाज से, इसी हिसाब से। तो इलेवेंथ हाउस आय का कारक, ट्वेल्व हाउस आपका खर्चे का कारक, एक्सपेंडिचर का कारक, एंड बृहस्पति आपके लिए रिलीजियस का प्लैनेट है। तो आपका हो सकता, पापा मम्मी का, घर का कोई बुजुर्ग हो सकता, घर का माहौल के साथ आप कहीं रिलीजियस प्लेस में विजिट एंड उसी में पैसा खर्चा होना, लॉन्ग डिस्टेंस का रिलीजियस प्लेस हैसियत के मुताबिक से जितने है। आप अगर बड़े पैसा वाला है तो आप फ्लाइट में जा सकते कहीं आपका रिलीजियस प्लेस को, उससे कम है तो ट्रेन में जा सकते, उससे कम है तो बस में जा सकता है। ऐसे कंपैरेटिवली लग्न के हिसाब से देखा जाता है, लग्न कितना डिग्री में है, कितना ताकतवर है लग्न, एंड वो पर्सनालिटी कितना है वो बंदे में। तो ये बृहस्पति आपको ये रिलीजियस एक्टिविटीज़ में बहुत मूवमेंट करेंगे, एंड वो शनि की नक्षत्र में है, जो शनि की तीसरा दृष्टि में है। अभी शनि की तीसरा दृष्टि में है बृहस्पति, एंड बुध का सातवां दृष्टि में है, शुक्र का सातवां दृष्टि में है। छठा घर में बारहवां घर को एक्सपेक्टेशन, छठा घर में बारहवां घर को एक्सपेक्टेशन मतलब ऋण कृत्वा घृतं पिबेत। संस्कृत में हमारा कहावत है, ऋणं कृत्वा घृतं पिबेत, ऋण करके घी पीना जो कहावत होता है। तो अनएस्टिमेटेड इन्वेस्टमेंट, अचानक सा कोई रिलीजियस एक्टिविटीज़ के लिए जो कि प्लान नहीं है, प्रोग्राम्स नहीं है, डिस्कशन नहीं है, अचानक सा कुछ खालीपन को फुलफिल करने के लिए हो सके आपका प्रीवियस अकाउंट से आप ड्रॉ कर सकते, कहीं से ला भी सकते क्रेडिट, क्योंकि वो टारगेट को आपका रिलीजियस एक्टिविटीज़ का टारगेट आप करेंगे ही करेंगे, क्योंकि बृहस्पति यहाँ पर यही रिजल्ट फोकस देते हैं। छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस ये नवंबर सोलह का डेटेड्स मैंने दिया। उसके बाद ये एक्सपेंडिचर के घर में खुद का पॉजिटेड होना एंड ये बृहस्पति शनि के नक्षत्र में एक सेविंग्स माइंड का है, तो प्रोफेशन जॉब से जो जो पैसा निकलता है कहीं आपका जो डिस्टर्बेंस या एक लेवल बैलेंस नहीं हुआ करता था, उसी में थोड़ा कंस्टेंटिनेस आएगा। डिपॉजिट सेविंग्स में आपका एक एक कंस्टेंटिनेस आएगा, थोड़ा बहुत आप देखने लगेंगे, जबकि बृहस्पति स्ट्रेट हो जाएंगे। शनि द सेविंग का कारक आपका, जो कि जॉब एंड प्रोफेशन में आप कमाते हैं, वो कहीं अनएक्सपेक्टेडली अनएस्टिमेटेडली आपकी जेब से वो चले जाते थे। कहा जाए अगर वो ऑर्बिट को आप क्रॉस नहीं कर पाते हैं ना, इसके वजह से कहीं ना कहीं आपका फालतू का पैसा भी बहुत एक्सपेंस एक्सपेंड हुआ करता था एंड तभी तक भी करेगा जब तक शनि स्ट्रेट नहीं होते हैं। एंड बृहस्पति स्ट्रेट भी हो जाने के बाद थोड़ा रिलैक्सेशन आपको उसी हिसाब से मिलेगा। चंद्रमा को मैंने पॉइंट नहीं लिया क्योंकि वो हर ढाई ढाई दिन में एक एक राशि को ट्रांजिट करते हैं। एंड शनि तब तक नवांश में है आपका पांचवा घर का। पांचवा घर आपका हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ का घर होता है सिंह राशि, जहाँ पर शनि ये महीना का मतलब ये पीरियड का स्टार्टिंग में है एंड एंडिंग में है, वही सिंह राशि को बिलोंग्स करता है नवांश में। तो इसका मतलब ये कि आपका हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ में देर हो जाना, पोस्टपोन्ड हो जाना, लिंगरिंग हो जाना या हर काम में एक टुमारो लग जाना। एक कमेंट मेरा एक सिचुएशन हुआ था, मैंने डाला था क्योंकि मैं आप तो आप लोगों से जुड़ा ही हूँ, सुख दुख मैं बांटता हूँ आपसे। कई कई ने मेरे को बोला कि ये सोशल मीडिया में मीडिया में डालना नहीं चाहिए था, मगर पता नहीं मेरा दिल से क्यों कहा कि नहीं मैं डालूंगा, क्योंकि इतना पेन मेरे को मिला है, झेला है मैंने।
शायद ये कोई स्पिरिचुअली एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो जाने से इस तरह का मिलता है, ये भी एक पॉइंट। जो पूजा वगैरह आप लोगों का मैं करवाता हूँ उसी में मैं डायरेक्टली आपका रिप्रेजेंटेटिव बन के बैठ जाता हूँ, क्योंकि इतना दूर से कोई कनाडा, कोई कैलिफोर्निया, कोई दिल्ली से आ ही नहीं पाते हैं। इसलिए मैं क्या कुछ अपना समझकर, अपना सोचकर वो पूजा में डायरेक्टली मैं आपका रिप्रेजेंटेटिव बन के बैठता हूँ, हाथ में कुछ सबट्टू धारण करके, और वाक्य कराया जाता है मेरे गोत्र और मेरे नाम से, जो कि मैं आपका रिप्रेजेंटेटिव ही हूँ। तो जो पूजा होता है तो शायद आपका जो नेगेटिविटी वो पूजा में क्या होता है, मतलब घट जाता है, हर पूजा में ही होता है। शायद उसका झटका मेरे पर आ गया एंड कहीं ना कहीं वो जो स्पिरिचुअली कनेक्टिविटी है, शायद कुछ ना कुछ पुण्य मेरा था। मेरा पापा सेव हो गए, कम से कम जीवित हो गए, नहीं तो उस दिन उनका मर जाने का तय ही था। सो ईश्वर से आशीर्वाद, कम से कम पापा बच गए। ऐसे नेचुरल डेथ उनको तो हो गया 85। नेचुरल डेथ जिस दिन होगा तो ठीक है, सभी को वो रेस्पॉन्स होगा, सभी को एक्सेप्ट होगा कि हाँ नेचुरल डेथ हुआ है। ऐसे कोई आके मारेगा एंड मार के बदले वजह से उनका डेथ हो जाएगा हॉस्पिटल में या घर में। हाँ, कहना नहीं चाहता था, बट कहना भी चाहता हूँ, कहता हूँ। आरती बेदी जी, मैडम जी नमस्ते, आप मेरा व्यूअर्स है, मैं नमन करता हूँ आपको। स्पिरिचुअली चीज़ी को इस तरह का कमेंटरीज मत दीजिए, चाहे अगर आपका मन करता है मेरा चैनल पे देखे ना देखे। आपने ही लिखा था ना कि आप अभी अभी रुद्री किए थे, मतलब रुद्राभिषेक किए थे, फिर भी कोई भी जाए तो आरती बेदी का नाम से वो कमेंट आप देख सकते हैं। तो इनडायरेक्टली आप एक चैलेंजियस बात कर रहे हैं कि आप तो रुद्राभिषेक किए थे, फिर आपके साथ ये घटना क्यों घटित हुआ। ये मेरे को मिलने को था। परिवार का किसी भी पर्सन का क्या कुछ प्रॉब्लम्स होता है ना, परिवार का हर पर्सन को झेलना पड़ता है। ना करे भगवान ईश्वर आपको इस तरह का सिचुएशन ना मिले, मैं प्रार्थना करता हूँ, क्योंकि वो बहुत दुखदाई होती है। ईश्वर से मैं प्रार्थना करता हूँ आपके लिए कि आपको इस तरह का सिचुएशन ना मिले। काश आप महसूस ना करें कि वो फीलिंग्स क्या होता है परिवार का एक जन का कोई सिचुएशन जब बनता है। वो जो रुद्राभिषेक के ऊपर आपने सवाल किया कि अभी अभी आपने रुद्री किए हैं फिर भी आपके साथ ये हुआ, शायद वो रुद्राभिषेक की वजह से मेरे पापा आज का डेट में मेरे पास है और अच्छे में है, जीवित है।
कुछ सोच समझ के, कोई नेगेटिव थॉटिंग के ऊपर मैं आपसे ये बात नहीं कर रहा हूँ आरती बेदी जी। वैसे तो आप कौन सा कमेंट को आप क्या लिखते हैं पता नहीं चलता है व्यूअर्स को ना मेरे को। अगर लिखना चाहते हैं तो क्लियर एंड क्लीनली लिखिए, मैं आराम से आपका सवाल का आंसर करूंगा। और बुद्धदेव आपका तारा चक्र को अगर देखें तो विपद तारा में पड़ते हैं। अगर आपका जन्म अश्लेषा, ज्येष्ठा एंड रेवती ये तीनों नक्षत्र में हुआ है तो सिक्स हाउस में अभी ट्रांजिट में है आपका बुद्धदेव। एंड यहाँ पर बुद्ध का खुद का घर है। शरीर का जितना सारे गंदे की चीज़ एग्जिस्ट होता है, काल पुरुष की कुंडली को अगर इसको देखा जाए तो ये हाउस होता है कन्या राशि। तो यहाँ पर बुद्ध का होना, कोई बुजुर्गों का अगर किडनी, पथरी, यूरिनरी ट्रैक्ट में क्या कुछ प्रॉब्लम्स पहले से अगर हुआ हुआ है तो ट्रीटमेंट में बिल्कुल ढीलापन ना करें। यूरिनरी ट्रैक्ट शुक्र का, किडनी बुध का, दोनों के दोनों आपका सिक्स हाउस में है और आपका भाग्य भाव को डायरेक्टली अफेक्टेड करता है यहाँ सेवेंथ एक्सपेक्टेशन में। एंड आपका तारा चक्र में बुद्धदेव विपद तारा में पड़ता है तो आपका स्टोमाक से नीचे यूरिनरी ट्रैक्ट तक जितना सारे एरिया होता है वहाँ पर अगर कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, जितना कसस हो सके उतना कसस आप हैंडल एंड मेंटेन कीजिए। डॉक्टर से सलाह मशवरे में कम मत किया करें। कोई बुजुर्ग अगर किसी को ना दे, मेरा क्या कुछ अगर पुण्य बल है आप लोगों से लग जाए बस। कोई बुजुर्ग जो एजेड पर्सन होता है, जब किडनी खराब होता है लास्ट एंड में एक डायलिसिस का प्रोसीजर होता है। अगर वो सब सिस्टम चल ही रहा है उसी में भी नेगलेक्ट ना करना। और आपका प्रत्यरी तारा में शुक्रदेव पड़ता है तीनों नक्षत्र। अगर आपका जन्म पूर्वा फाल्गुनी, पूर्वाषाढ़ा एंड भरणी नक्षत्र में हुआ है तो मैं वीडियो की पहले फर्स्ट में जो बताया कि वो प्रत्यरी तारा में मतलब शत्रुता या एनमिटी की तारा चक्र में आता है। अगर इसी तीनों जन्म नक्षत्र में आपका हुआ है तो कोई भी फीमेल से कभी भी पंगा मत लीजिए। प्रत्यरी तारा में आपका शुक्र आते हैं।
सूर्यदेव आपका साधक तारा में, इनका तीनों नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा एंड कृतिका अच्छा है। मित्र तारा में आपका मंगलदेव जो कि लग्नाधिपति है, इनका नक्षत्र अगर चित्रा धनिष्ठा मृगशिरा में आपका जन्म हुआ है तो, एंड राहु आपके लिए अतिमित्र तारा में पड़ता है जो कि आपका लग्न में है, तो ये भी आपके लिए फायदेमंद। नेगेटिव आपके लिए चंद्रमा अभी के लिए ठीक नहीं, वो भी पानी को डरिए, पानी से। चंद्रमा का अगर तीन नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है, चंद्रमा का तीन नक्षत्र हस्ता, श्रवण एंड रोहिणी तीनों नक्षत्र में अगर जन्म हुआ है, क्योंकि चंद्रमा आपका फोर्थ हाउस का ओनर, सुख का, माँ का घर है, वो फोर्थ हाउस आपका शनि के द्वारा डायरेक्टली अफेक्टेड होकर रहा है। अगर शनि भी आपका रेट्रोगेशन से स्ट्रेट हो भी जाए तो माँ से ख्याल रखें, माँ का स्वास्थ्य प्रति ध्यान रखें। अगर आप कहीं अब्रोड में है, माँ का टेलीफोन को नज़रअंदाज मत करें। फोर्थ हाउस आपका सुख का है, शांति का नहीं। सुख और शांति में डिफरेंस होता है। वहाँ पर कुछ बाधाएं ये शनि आपका सेवेंथ एक्सपेक्टेशन में दिलाएंगे। ये है तारा चक्र के नियम के हिसाब से कुछ मैंने बताया। शुक्र का नक्षत्र डिवीजन वो स्वाति नक्षत्र में बिलोंग्स करता है, मतलब शुक्र तुला राशि को जाएगा अट्ठारह तारीख तक। शुक्र सत्रह अक्टूबर का डेट अट्ठारह अक्टूबर को चले जाएंगे। ये सेवेंथ हाउस राहु के सातवां पोजीशन केतु के साथ, और यहाँ पर एक नीच भंग राजयोग बनता है सूर्य का, जो कि पांचवा घर का ओनर। तो ये जो टाइमिंग, मतलब पिछला वाला वीडियो से भी आप इसको कंपेयर करके चलिए, इसी दिन से शुक्र का चेंजेस हो जाता है सोलह से। फिर उसके बाद आपका विशाखा नक्षत्र को आ जाते हैं। विशाखा नक्षत्र, विशाखा नक्षत्र आपका बृहस्पति देव का होता है। शुक्र जब यहाँ आ जाएंगे, दोनों गुरु में बनते नहीं है, पटते नहीं है। जैसे कि देवताओं का गुरु बृहस्पति एंड दैत्यों का गुरु शुक्राचार्य, इनका ओपिनियन कुछ और है, इनका ओपिनियन कुछ और है। सो नक्षत्र डिवीजन रिलेशन हो जाता है बृहस्पति से, फिर भी ये शुक्र का घर आपके लिए अच्छा नहीं। वो सेकंड एंड सेवेंथ हाउस का ओनर, सातवां घर मारक का घर है। सो पार्टनरशिप, बिजनेस, स्पाउस, ये सबसे एक बैलेंस मेंटेन करके रखिए जितना हो सके।
बुद्धदेव हस्ता नक्षत्र में 14 अक्टूबर से एंट्री किया है। उसके बाद चित्रा नक्षत्र को 22 अक्टूबर को फिर एंटर करेंगे आपका स्वाति नक्षत्र, उसके बाद विशाखा। इस तरह का बुध कंटिन्यूसली इस तरह का ट्रांजिट करेंगे। थोड़ा सिक्स हाउस से ये ट्रांजिट कंप्लीटली रहेंगे एंड दोनों के दोनों प्लानट आपके लिए उतना अच्छा नहीं है। बाकी <clears throat> देखे ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लॉटरी लग जाएगा आपका, ये बोलना मेरे को आता ही नहीं है। किसी भी वीडियो में मैं कोई जन्म पत्री अगर डायरेक्टली मैं देखूँ तो कुछ हाँ एडवाइस कर सकता, ये कोई इंडिविजुअल का हॉरोस्कोप नहीं है। और शायद मेरा वीडियो एंड मेरा कहना का आज जो एक्टिविटीज एटीट्यूड आप फील कर रहे होंगे कि मन में उतना खुशी नहीं है। 17 तारीख को मिथुन साइन में चंद्रमा है, ये थर्ड हाउस, ये थर्ड हाउस कहीं एक प्लानट जो केतु का पांचवा दृष्टि में है, कम्युनिकेशन का हाउस, इसको एक टिक देता हूँ, एक क्रॉस भी देता हूँ। कर्क 20 तारीख को, ये फोर्थ हाउस, शनि का सातवां दृष्टि, फिर भी बृहस्पति का पांचवा दृष्टि, ये बकरी है, ये बकरी है, ये पॉजिटिवनेस कुछ दिलाएगा, टिक एक देता हूँ। सिंह साइन आपका फिफ्थ हाउस एंड 22 तारीख, ये भी कोई मालेफिक प्लानट जैसे कि राहु का पांचवा दृष्टि है, चंद्रमा यहाँ पर जब होगा एंड राहु आपका शुक्र का नक्षत्र में है, सो कोई भी क्रिएटिविटी एक्टिविटीज करे इस तरह का जिसमें कि कोई फीमेल को स्टीयरिंग पे ना रखे, फिर भी टिक देता हूँ। कन्या साइन 22 अक्टूबर, यहाँ शुक्र एंड बुध चेंज हो जाएंगे, शुक्र बुद्धदेव यहाँ होंगे। बुध एंड चंद्रमा से रिलेशनशिप अच्छा नहीं है, यहाँ होने से सिक्स हाउस आपका किसके साथ क्वारल, झगड़ा, पैसों के लेकर, इसको डबल क्रॉस देता हूँ, अच्छा डेटेड्स नहीं है, अच्छा डेटेड्स नहीं है। एक मिनट सॉरी, और तुला साइन सत्ताईस तारीख को सेवेंथ हाउस, राहु का सातवां दृष्टि, केतु से ग्रहण दोष। सो पार्टनरशिप का बिजनेस अगर है तो संभाल के चले, फैमिली में माहौल को ठीक रखे, क्रॉस देता हूँ। वृश्चिका आपका एट हाउस, यहाँ पर चंद्रमा नीच हो जाता है एंड मंगल का घर है ये, किसी का दृष्टि भी नहीं पड़ता है चंद्रमा के ऊपर, मगर आठवां हाउस तो कहीं अनएक्सपेक्टेशन कुछ पड़ा हुआ प्रॉपर्टी की कुछ मिलने का सिग्निफिकेंट सिंबल आपको मिल सकता है। ठीक है, एक देता हूँ अनएक्सपेक्टेशन गेन। धनु साइन इकतीस अक्टूबर को भाग्यभाव, दृष्टि ऐसे कुछ का नहीं है सिवाय राहु का नौवां दृष्टि। भाग्य स्थान पिलिग्रिमेज कहीं जा सकते आप, ये बृहस्पति का घर, कहीं रिलीजियस एक्टिविटीज़, कहीं रिलीजियस प्लेस को आप जा भी सकते हैं अन खर्चा भी हो सकता। ठीक देता हूँ, क्रॉस भी देता हूँ। दो तारीख मकर साइन शनि यहाँ है, दसवां घर चंद्रमा आ जाएंगे, यहाँ बीस दोष बन जाएगा। ये आपका प्रोफेशन का घर का है, शनिदेव खुद है यहाँ, शनिदेव का ही घर है। सो चुप्पी रखे उस दिन, कम से कम बात करें, जो जो रखना है मन में रखे, उसको इम्प्लीमेंट बाद में करना, ये डेटेड को मत करना। ठीक देता हूँ, क्रॉस देता हूँ। कुंभ साइन चार नवंबर को इलेवेंथ हाउस, केतु का पांचवा दृष्टि, केतु का पांचवा दृष्टि एंड इलेवेंथ हाउस कुंभ राशि, कहीं से गेन कुछ पैसा आएगा। मीना साइन सात तारीख बृहस्पति के साथ, बारहवां घर तो है मगर मैनर में कहीं खर्चा होगा एंड बृहस्पति चंद्रमा से रिलेशन बहुत अच्छा है, खर्चा होगा, खर्चा की कुछ मायने भी रखेगा एंड आपको रिटर्न कुछ सेल्फ सेटिस्फेक्शन रिजल्ट भी मिलेगा। ठीक देता हूँ। MESH LAGNA आपका नौ तारीख, हमेशा लग्न ही शुभ होता है, लग्न में चंद्रमा आपका, बट राहु के साथ ग्रहण दोष, राहु के साथ ग्रहण दोष इस टाइमिंग में मन थोड़ा मायूसी रहेगा, मगर कहीं ना कहीं अनदर साइड्स आपको अचीव कराएगा कुछ। ग्यारह तारीख वृषभ राशि सेकंड हाउस, मारक का घर शुक्र का तो है, बट कहीं मैलेफिक प्लैनेट का दृष्टि नहीं है, फ्री है यहाँ चंद्रमा, और यहाँ चंद्रमा का उच्च का राशि है, यहाँ एग्जल्टेशन होता है, उच्च हो जाता है, तो गेन डबल टिक देता हूँ पैसा की वजह से, पैसा के लिहाज से। चौदह नवंबर मिथुन साइन मंगल के साथ थर्ड हाउस, कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर ध्यान रखें। एंड केतु से पांचवा दृष्टि, जो केतु की आपका प्रत्यरी तारा में पड़ता है, ये सॉरी क्षमा तारा में पड़ता है, तो कम्युनिकेशन स्किल में थोड़ा सुने उसके बाद बोले, कंप्लीटली सुने उसके बाद बोले। वो सामने वाला का कंप्लीट जब तक नहीं हुआ पेशेंस रखे, धीरज रखे, हर चीज़ें को दिमाग में रहे रखे, एनालिसिस करे, उसके बाद करे, एक्टिव करे। चौदह टिक देता हूँ। सोलह तारीख कर्क, ये फोर्थ हाउस, शनि का दृष्टि तो है फिर भी पांचवा दृष्टि बृहस्पति का, टिक देता हूँ। देखें ये चंद्रमा का ट्रांजिट लग्न के हिसाब से, ये कोई राशिफल नहीं है। ये अगर ठीक होता है, कहीं ना कहीं आपका डेली लाइफ ज़िंदगी से जोड़ता है, तो इसको आप पॉजिटिव में लेते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखें। अगर ये कुछ काम का नहीं होता है तो ये भी लिखें ताकि मैं इसको ओमिट कर दूं, क्यों आपका फालतू का पंद्रह मिनट बीस मिनट में लो। आज के लिए इतना, विदा दीजिए, अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगा। नमस्ते, जय जगन्नाथ। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। अगला दिवाली आपके लिए अच्छे से जाए, माँ काली का आशीर्वाद आपके ऊपर रहे, माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपके ऊपर रहे। बस इतना मनोकामना आप लोगों के लिए, क्योंकि आपकी वजह से मैं हूँ, आप मेरा व्यूअर्स है, आप, आप लोगों के लिए मैं आज यहाँ तक हूँ। आप ना होते तो मैं ना होता, ना ये कैमरा के सामने खड़ा होकर मैं इस तरह का बातें करते हुए होते। जब तक आपका ये अप्रिसिएशन मिलता रहेगा तब तक ये वीडियो के माध्यम से बस मुलाकात होता रहेगा। कब जाने कितना दिन तक इस सृष्टि में किसका प्रेजेंसी है। जय जगन्नाथ, नमस्ते।